मैं Islamuddin खान और आप देख रहे हैं Prahar Times. इस समय मौजूद है हम Mumbra के शाहीन बाग में। आपको बता दें कि महारैली का आयोजन किया गया था। ये आयोजन जो है संविधान सम्मान समिति की तरफ से जो है इस आयोजन किया गया था रैली का। और ये रैली शिलफाटा से लेकर शुरुआत हुई शिलफाटा से, और अब ये रैली जो है यहाँ पर Mumbra का जो शाहीन बाग है यहाँ पर जो है ये पहुँच गई है। यह महारैली का आयोजन जो है उत्तर भारतीय एकता मंच और जो है हिंदू संगठनों के द्वारा जो है इस रैली का आयोजन किया गया था। इस रैली में आप देख सकते हैं कि भारी तादाद में जो है यहाँ पर जो है प्रदर्शनकारी मौजूद हैं, जो C double A N R C N P R के खिलाफ जो है यहाँ पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से जो है यहाँ पर जो प्रदर्शनकारी हैं उनके ऊपर जो है फूल बरसाए जा रहे हैं। इनके हाथों में तिरंगा है और लगातार जिस तरह से ये नारे लगा रहे हैं, जो जामिया और जे एन यू के जो छात्र हैं उनके ऊपर जिस तरह से पुलिस की बर्बरता की गई थी उसके खिलाफ भी यहाँ पर नारेबाजी की जा रही है। एक बात और बता दें आपको कि जिस तरह से ये रैली शिलफाटा से निकलकर जो है तीन बजे के दरमियान इस ये रैली जो है Mumbra के शिलफाटा से निकलकर अब Mumbra शाहीन बाग पर पहुंच चुकी है। पुलिस का भी भारी बंदोबस्त यहाँ इस रैली में है। आपको बता दें कि इस जो ये रैली का आयोजन किया गया है इसमें सिर्फ मुस्लिम समुदाय ही नहीं है, इसमें जो है हिंदू संगठन भी शामिल है जो इस कानून का जो है विरोध यहाँ पर कर रहे हैं। और इसी तरह से आपको जहाँ तक नज़र आपकी जाएगी इसी तरह से जो है प्रदर्शनकारी यहाँ पर जो है मौजूद हैं और इस कानून का जो है विरोध कर रहे हैं। और एक बात और बता दें, जिस तरह से ये इसमें पुरुष जो है शामिल है इस विरोध प्रदर्शन में, उससे कई गुना ज़्यादा जो है महिलाएं इस विरोध प्रदर्शन में शामिल है। आपको तस्वीरें दिखाएंगे कि जिस तरह से ये Mumbra का शाहीन बाग है, यहाँ पर जो है महिलाएं बैठी हुई हैं जो यहाँ पर विरोध प्रदर्शन कर रही हैं इस कानून के खिलाफ। और इसी रैली में जो है पीछे के तरफ जो है महिलाओं का विरोध प्रदर्शन है, जो महिलाएं आकर इस शाहीन बाग में बैठेंगी और इस कानून के खिलाफ जो है अपना विरोध प्रदर्शन करेंगी। आपको बता दें कि जिस तरह से ये विरोध प्रदर्शन आज शुरू किया गया, Mumbra के शीलफाटा से शुरुआत हुई और यहाँ Mumbra के शाहीन बाग पर अब ये विरोध प्रदर्शन यहाँ आकर पहुँच चुका है।
अगर कोई ये समझता है कि सिर्फ मुसलमान को एन आर सी से तकलीफ़ है, तो उनको फिर अभी तक समझ ही नहीं हुई है कि तकलीफ़ एन आर सी से किसको है। तकलीफ़ एन आर सी से सारे समाज, सारे धर्म को है, क्रिश्चियन को भी है, बौद्ध को भी है, दलित को भी, हर समाज को हर समाज को तकलीफ आने वाली है। ऐसा नहीं कि सिर्फ मुसलमान समाज को ही आने वाली। इसीलिए हम सब ने मिलकर क्रिश्चियन, बौद्ध, ब्राह्मण सभी लोगों ने मिलकर इसका साथ दिया है और इसका विरोध आगे भी जारी रहेगा।
ये मैं बौद्ध समाज से हूँ और मैं डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर राष्ट्रीय परिवर्तन पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ। मेरा कहना जो आज देखे आपने कि बाबा हमारे पास यहाँ पे जो गुरु है, क्रिश्चियन समाज के गुरु है, हमारे भंते जी है, उसके बाद में हमारे पंडित जी है, उसके बाद में हमारे साथ जैन समाज के, मुस्लिम समाज के, दलित समाज के, ये जो मोर्चा निकाला, ये रैली से खाली दलित मुस्लिम समाज को ही तकलीफ नहीं है, ये सभी वर्गों के सभी धर्म के लोगों को तकलीफ है। और इसी के लिए हमने जो ये मोर्चा आंदोलन जो आज किया है, ये सब ने मिल के किया है। और इसका विरोध जो है, जब तक सरकार ये काला कानून रद्द नहीं करती तब तक ये आंदोलन मोर्चा हमारे लगातार चालू रहेंगे।
In fact, this particular legislation is discriminatory in nature in all, all areas. This government has failed to provide the development that they have assured. To divert the attention of the people, they are doing this discriminatory exercise. Because through this exercise, they are trying to divide the people of India. Thereby, there is chaos exist and people forget about their failures. For example, why I am saying this, this is discriminatory. It is anti-women, anti-Dalit, anti-poor. There are unwedded mothers, single mothers, widowed mothers, forsaken mothers. And the children who are born to them, how will they get their father's certificate, birth certificate? It's impossible. So it is discriminatory in nature. It is gender biased. People, the women cannot get the children of those people who are living alone without their husbands. They cannot get their nationality registered under this N R C. They cannot do. And again, those who have property, they can easily get the N R, register themselves under national registration. But if the poor does not have a property, where he will go? So it is anti-poor. And again, it is anti-Dalit because socially for thousand years they have been marginalized and their parents are not educated, so they would not have registered their birth certificates.
तो जिस तरह से आपने सुना कि जो आज यहाँ पर विरोध प्रदर्शन किया गया था, इस विरोध प्रदर्शन में जो है सभी धर्म और जाति के लोग जो है इस विरोध प्रदर्शन में शामिल थे और जो सरकार द्वारा C double A, N R C, N P R लाया जा रहा है इसके खिलाफ ये लोग हैं और कहीं ना कहीं जो ये विरोध प्रदर्शन था, आज ये विरोध प्रदर्शन जो है यहाँ पर कामयाब रहा। कैमरामैन सलमान के साथ Islamuddin खान, Prahar Times, Mumbra.
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।